बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी ने लोकसभा में बीएसपी सांसद दानिश अली के लिए आपत्तिजनक शब्द बोलकर खुद को और बीजेपी को बुरी तरह फंसा दिया है। संसद में उनकी तरफ से दिए गए अमर्यादित बयान से बवाल मचा हुआ है। उनके इस भाषण की वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अब विपक्षी पार्टी सहित सोशल मीडिया यूजर्स ने भी बीजेपी को निशाने पर लेना शुरू कर दिया है। बीजेपी पर दबाव इतना ज्यादा बढ़ गया कि पार्टी को बिधूड़ी को कारण बताओ नोटिस तक जारी करना पड़ा। हालाँकि कांग्रेस इस मुद्दे को इतनी आसानी से कहां जाने देने वाली थी। मामले पर कांग्रेस बीएसपी से भी ज्यादा सक्रिय नजर आई। कांग्रेस ने न सिर्फ बीजेपी पर ध्यान भटकाने की राजनीति का आरोप लगाया, बल्कि पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी बीएसपी नेता दानिश अली से मिलने के लिए उनके आवास तक पहुंच गए। राहुल गांधी ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इस मुलाकात की तस्वीर साझा की है। तस्वीर में वह दानिश को गले लगाते नजर आ रहे हैं। राहुल ने कैप्शन में लिखा, नफरत की बाजार में मोहब्बत की दुकान। राहुल गांधी ने 22 सितंबर को दानिश अली से मिलने के बाद इस तस्वीर को शेयर किया था। इधर कहा जा रहा है कि राहुल गांधी और दानिश की इस मुलाकात के बाद मायावती की टेंशन बढ़ गई है। राजनीतिक पंडितों का कहना है कि दानिश अली की गिनती यूपी की राजनीति में काफी तेज तर्रार और सफल नेताओं में होती है। वह मायावती के काफी करीबी नेताओं में से एक हैं। इसके अलावा दानिश की मुस्लिम मतदाताओं पर अच्छी पकड़ है। यूपी में जब बीजेपी की लहर थी, तब भी दानिश ने करीब 50 प्रतिशत वोटों से बीजेपी प्रत्याशी को हराया था। दानिश ने पिछले लोकसभा चुनाव में अमरोहा सीट से कांग्रेस और बीजेपी को हराया था। यही कारण है कि राहुल गांधी और दानिश की इस मुलाकात के बाद इस बात की कयास लगाए जाने लगी है कि दानिश कांग्रेस में आ सकते हैं या फिर मायावती को कांग्रेस इंडिया गठबंधन में लाने का प्रयास दानिश के साथ मिलकर कर सकती है।